हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे इस चैनल AJ Medicines में मैं हूँ आपका दोस्त अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए वीडियो के साथ फिर से आजर हूँ दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊँगा claimant 625MT tablet के बारे में claimant 625MT tablet को कैसे use करना होता है क्या इसके benefits होते हैं क्या इसके side effects होते हैं क्या इसके substitute होते हैं यह सारी जानकारी आज मैं आप लोगों को दूँगा अगर आप इस channel पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो, सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल कॉल जरूर करते हैं ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अफ्लोड करूँ मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं 11625 एमजी टेबलेट एक एंटिवाइटिक मेडिसिन है यह डॉक्टर दुवारा सबसे ज़्यादा लिखे जाने वाले दवाओं में से एक है इसका इस्तेमाल मुख्य रूप से जिन लोगों के सरीर में बैक्टरियल इंफेक्शन हो जाता है उनके इलाज के लिए से यूज किया आता है जैसे कि किसी को बहुत जड़ा बुखारा रहा हूँ या फिर इसी को चोट लग गई हो घाओ बन गया हो उस घाओ को सुखाने के लिए से यूज कियाता है इसके अलावा यह और भी कई 12 बिमारियों को ठीक करता है आप लोग को एक दो या तीन या चार बिमारियों के बार भी जरूर देखें उससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पैकिजिंग आप स्क्रीन पे देख रहे होगे यह एक स्ट्रिप के पैकिंग में आता है और इस एक स्ट्रिप में 10 टेबलेट होती है और इस दस टेबलेट का जो प्राइज है वह है 204 रुपे यानि 204 यार किया गया है अब में आपको बताता हूँ कौन-कौन सी बिमारियों में यूज होता है जो पहले में आपको दो बिमारी बताई उसके अलावा यह बारा बिमारियों में और क्या आता है और जो दूसरी बिमारी है वो है अगर किसी को बहुत ज़्यादा फेफडों में infection हो फेफडों में पानी भर रहा हो ऐसी condition में भी इसका इस्तेमाल क्या आता है जो तीसरी बिमारी है वो है blood infection अगर किसी को blood infection हो गया है तो blood infection में भी इसका बहुत ही रोल है उसे ये ठीक करने में काफी मदद करता है चोथी जो बिमारी है किसी को चोट लग गई हो घाव बन जाओ बहुत ज्यादा चोट लगने के विए से छिल गया हो चाहे किसी कारण की वह से या फिर किसी की बड़ी सरजरी हो उस कंडिशन में भी इस दवा का इस्तेमाल किया आता है ताकि उस घाव को पूरी तरीके से सुखाया जा सके जहां पे भी उन्हें टाके लगे हैं और जो साथ वी जो बिमारी में यूज होता है वह होता है जिन लो यूज किया आता है साहत साथ मैं आपको बताना चाहूंगा बिमारी तोड़ हो यूज बहुत ज्यादा इसे सुखाने कि लिए यूज होता है वह होता है किजा है अगर किसी को ब्रॉंगांटी। की प्रॉब्लम है तो कुछ दवाओं के साथ इसका भी उप्योग के जाता है ब्रॉंकाइटिस के लिए भी बहुत ही बढ़िया माना जाता है बार्वी जो बिमारी है वो है किसी के दातों में या मसूरों में बहुत ज़्यादा जाता है ताकि उस जगे को प्रोपरली ठीक किया जा सके तो यह इतनी सारी बिमारियों में यूज होता है जो कि आपको सिर्फ दो से चार बिमारियों के बारे में ही पता होगा और यह एक अंटिबाइटिक दवा है और इसका बहुत अच्छा रोल है सबसे ज़्यादा डॉक् कंपनी की दवा दे देता है कोई भी मेडिकल स्टोर वाले तो ऐसी कंडिशन में आप उसे ले सकते हो कि नहीं ले सकते हो तो मैं आपको बता दूँ आपको क्लेवं की जगे पे और चेसो पच्छी समझी टबलेट मिलती है तो आप उसे यूज कर सकते हो वह जी इसके कंपन कर सकते हो वो दवा है नोवा क्लेव 625 समझी टबलेट यह भी बहुत अच्छी दवा है यह भी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी जैसा कि आप स्क्रेंग पर देख पा रहे होगे तो यह तीनों दवा अगर आपको मिलता है तो बेस्ट है अगर इन तीनों में से पर यह फिंग लोड़ा को चेंज़ कर दे अब मैं आपको बताता हूं इस दवा को ले ना कैसे होता है इनकिन बीमारीओं में कैसे यूज्ञ होगा, यह हर तरह की बिमारी में एक ही तरह से यूज होता है, वो मैं आपको बताता हूँ,于सकी एक expresses सूभा, एक krijgen साम को खाने केGuं केबाद लेना होता है, कई बार इसकी डोज को बढ़ाया सुबह आधी टब्लेट साम को दे सकते हो, अगर दिक्कत जादा हो तो जिनमें तीन बार भी दिया जा सकता है, इस तरीके से बच्चों में भी आप दे सकते हैं, उससे कम उमर के बच्चों को नहीं देना है, दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ, कि अगर आप यह दवा देते हो, तो इससे क्या side effect आपको देखने को मिल सकते हैं, देखो दोस्तों, हर दवा के कुछ ना कुछ side effect होते ही हैं, तो इसके भी हैं, वह मैं आपको बतायाता हूँ, वैसे यह ना के बराबर ही देखे जाते हैं, किसी किसी में ऐसी problem देखी जाती है, जब आप दवा को देते हैं और लेने के बाद, आपके सरीर पे सोखी खुझली, जा बहुत ज़्यादा दाने पढ़ने लगें, तो आप समझझ लीजिए, आप कोई शूट नहीं हो रहा है, या फिर आपके सरीर पे चकते हैं पढ़ने लगें, तो भी आप समझद सकते हो कि आपको इस्व न ही हो रहा है और जब यह दवा सूट ना हो तो फॉरन इस दवा को रोग दे और अपने नजदी की डॉक्टर से एक बार जरूर मिले और दोस्तों अगर आपको कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिखके फूच सकते हो हो सकता है रिपलाई करने में देरी हो ज जाले आप अपने नजदी की डॉक्टर की एक बार सला जरूर लेजिए आई होप कि आप कोई वीडियो पसंद आई होगी तो आज के लिए तना ही कल फिर मिलूँगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए गुडब ेजिए कर दो कि आपतों कि अल में एक नई होगी तודע, क्यात। आप से अई हम एक बार सेक्व हैं, अझाले बॉह पाले से जानकाँ और मैं घजव पनाज़ समय,